आज के सेशन में हम बात करेंगे पाठ बातचीत के विषय में। पाठ का नाम जो है वो है बातचीत, जैसा कि आम जीवन में भी हम इस शब्द का प्रयोग करते ही रहते हैं। पाठ के अंतर्गत किस विषय को लेकर लेखक चले हैं, इसको हम पाठ की समरी के ज़रिए यहाँ पर समझेंगे, जिससे कि आपको पाठ का जो सारांश है वो मिल जाए, जो कि आपके रिवीजन पर्पज से भी काफ़ी यूज़फुल रहेगा। और अगर किसी ने पाठ नहीं समझा है तो उसको पाठ समझने के लिए भी ज़्यादा एफर्ट्स नहीं लेने पड़ेंगे, कम समय में ही आप पाठ को यहाँ पर आसानी से समझ सकेंगे। शुरू करते हैं बातचीत पाठ का सारांश समझने की कोशिश करते हैं। प्रस्तुत कहानी बातचीत के लेखक महान पत्रकार बालकृष्ण भट्ट हैं। सबसे पहली बात, बालकृष्ण भट्ट एक रचनाकार होने के साथ साथ ही महान पत्रकार भी हैं, वो पत्रकारिता से भी जुड़े हुए हैं। तो जो ये कहानी बातचीत के विषय में हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, इस रचना की बात कर रहे हैं, उसके लेखक जो हैं वो बालकृष्ण भट्ट हैं। बालकृष्ण भट्ट का आधुनिक हिंदी गद्य के निर्माताओं में नाम आता है। बालकृष्ण भट्ट जो कि एक रचनाकार है, हिंदी साहित्य के रचनाकार हैं, इनका आधुनिक हिंदी गद्य के निर्माताओं के में नाम गिना जाता है। यानी ये किस युग के रचनाकार हैं? आधुनिक हिंदी गद्य के निर्माताओं में आने वाले रचनाकार हैं। बालकृष्ण भट्ट जी जो है वो बातचीत निबंध के माध्यम से मनुष्य की ईश्वर द्वारा दी गई अनमोल वस्तु वाक शक्ति, वाक शक्ति यानी बोलने की क्षमता का सही इस्तेमाल करने को बताते हैं। पहली बात तो आप यहाँ पर ये समझ लेंगे कि ये जो यहाँ पर रचना हम पढ़ रहे हैं बातचीत, जिसके रचनाकार बालकृष्ण भट्ट हैं, ये रचना एक कहानी नहीं बल्कि एक निबंध है। तो ये साहित्य की एक विधा है, तो याद रखेंगे आप कि ये एक निबंध है। दूसरी बात ये कि ये जो बातचीत निबंध है इसका मुख्य विषय क्या है? इसका जो मुख्य विषय है वो ये कि मनुष्य की जो मनुष्य को ईश्वर के द्वारा एक अनमोल वस्तु मिली है, वो क्या है? बोलने की क्षमता। और इसका हमें किस तरीके से बहुत ही बेहतरीन इस्तेमाल करना चाहिए। इंसान अपने जीवन काल में अगर इस वाक शक्ति का इस्तेमाल अच्छे से कर लेता है तो उसका जीवन कितना बेहतरीन हो जाता है। इस शक्ति को प्राप्त करके हमें कितना जो है ईश्वर को जो है उसका धन्यवाद अदा करना चाहिए, वो इस पाठ के माध्यम से हमें पता चलेगा। दूसरी बात, आपने अपने आसपास बहुत से लोग जो हैं, लोग इस तरीके के जो वाक्य हैं उनसे उनका सामना होता ही है, जहाँ पर आप ऐसे लोगों को देखते हैं जो कुछ सुन नहीं पाते, जो कुछ बोल नहीं पाते, उनका जीवन इसके बिना बहुत ही कठिन हो जाता है। इसलिए जो ये वाक क्षमता है यानी वाक शक्ति है, ये एक अनमोल अनमोल वस्तु है जो ईश्वर द्वारा हमें दी गई है, जिसकी हमें बहुत ही ज़्यादा इज्जत करनी चाहिए और इसका बहुत ही बेहतरीन इस्तेमाल में इसका प्रयोग हमें करना चाहिए। महान लेखक बताते हैं कि यदि मनुष्य में वाक शक्ति ना होती, अब लेखक हमें ये बताते हैं कि अगर ये बोलने की क्षमता हमें ना होती तो हम नहीं जानते कि इस गूँगी सृष्टि का क्या हाल होता। अगर धरती पर रहने वाले हर एक मनुष्य से ये क्षमता छीन ली जाए तो धरती का क्या हाल होगा? क्या ये इसी तरीके से ग्रो करेगी लाइफ, ऐसे ही पनपेगा जीवन इंसान का? बिल्कुल नहीं। ये जो सृष्टि है जो गूँगी हो जाती, इसका क्या हाल होता हम सोच भी नहीं सकते। सब लोग मानो लुंज पुंज अवस्था में एक कोने में बैठा दिए गए होते। लुंज पुंज यानी कि बिल्कुल भी एक दयनीय स्थिति सबकी हो जाती। जब कोई बोल ही नहीं सकते, ये पूरी सृष्टि गूँगी होती तो सब कोई जो है दयनीय अवस्था में एक कोने में बैठे बैठा दिए गए होते। लेखक बातचीत के विभिन्न तरीके भी बताते हैं। उसके बाद लेखक ये भी बताते हैं कि जो बातचीत है यानी जब अब जब सृष्टि गूँगी होती तो क्या से क्या होता है, ये तो लेखक ने सोच लिया। और उसके बाद अब वो ये भी सोचते हैं कि जब ईश्वर ने हमें ये क्षमता दी ही है, वाक शक्ति दी ही है, तो हम इसका प्रयोग विभिन्न तरीके से कैसे कर सकते हैं। तो बातचीत के विभिन्न तरीके भी उन्होंने बताए हमें, जैसे घरेलू बातचीत। घरेलू बातचीत यानी आपस में हम अपने परिवार में, दोस्तों में, रिश्तेदारों में जिस तरीके की बातें करते हैं, घरेलू बातचीत मन रमाने का ढंग है। तो घरेलू बातचीत क्या होती है, यानी जहाँ पर आपको किसी भी तरीके के नियमों का पालन ना करना हो, सोचना ना पड़े कि अरे यहाँ पर इसी तरीके से बोले तो ठीक रहेगा, वरना ये गलत चीज़ दिखेगी। तो जहाँ इन चीज़ों का ख्याल नहीं रखा जाना होता है, वो बातचीत जो है घरेलू बातचीत है, जहाँ पर आप अपने मन को बहलाने के लिए, अपने मन को बेहतरी बेहतरीन जो है महसूस कराने के लिए बोलते हैं, बातें करते हैं लोगों से। देखते हैं आप कई बार बहुत लोग जो हैं वो दुखी होते हैं, उनसे बोला जाता है कि आप अपने पसंदीदा व्यक्ति से अपने दिल की बात को साझा करें जिससे आपका दिल हल्का हो जाए। तो बातचीत करना, वाक शक्ति का होना हमारे जीवन में इतनी इम्पोर्टेंस है हर एक क्षेत्र में, हर एक तरीके से। फिलहाल लेखक ने अभी हमें बताया कि घरेलू बातचीत जो कि मन रमाने का ढंग है। वे बताते हैं कि जहाँ आदमी की अपनी ज़िंदगी मज़ेदार बनाने के लिए खाने पीने, चलने फिरने आदि की ज़रूरत है, उसी प्रकार बातचीत की भी अत्यंत आवश्यकता है। जैसे इंसान का ज़िंदा रहने के लिए खाना पीना, घूमना फिरना, इधर उधर आना जाना, अपने मन को बहलाना बहुत ज़रूरी है, उसी प्रकार उसका बोलना भी उतना ही नितांत आवश्यक है जिससे कि उसका जीवन निरंतर आगे बढ़ता रहे।
हमारे मन में जो कुछ गंदगी या धुआँ जमा रहता है, वह बातचीत के ज़रिए भाप बनकर हमारे मन से बाहर निकल पड़ता है। आपने देखा है कुछ चीज़ें आप जलाओ तो उससे धुआँ निकलता है और धुआँ निकल के फिर वो क्या होता है, उड़ जाता है। ऐसे ही इंसान का मन होता है, बहुत तेज़ी से भागता है, बहुत तरीके के विचार आते हैं जिसमें बहुत बड़ी मात्रा में सही विचार भी होते हैं, बहुत बड़ी मात्रा में गलत विचार भी होते हैं। जब आप उन्हीं विचारों को अपने आ, अपने पसंदीदा व्यक्ति से या जिनके आप बहुत करीब हैं उनसे ये बातचीत को उनके सामने रखते हैं तो वो भाप बनकर वो सारी बातें हमारे मन मन से, दिल दिमाग से निकल जाती है। हम अपने आप को बहुत हल्का महसूस करते हैं, बहुत खुशनुमा सा महसूस होता है व्यक्ति को। लेकिन वही बातें अगर आपको अपने मन में ही रखनी होती है, अपने ही अपने तक ही सीमित रखनी होती तो आप अंदर ही अंदर बहुत परेशान रहते हैं। तो बातचीत का भी यही है, वाक शक्ति का भी यही प्रयोग है कि आप इसके ज़रिए अपनी बातों को अपने दिल दिमाग से निकलते हैं, धुएँ की तरह वो उड़ता है और भाप बन के वो विलीन हो जाता है संसार में। हमारे जीवन में बातचीत भी एक खास तरह का मज़ा होता है। यही नहीं, भट्ट जी बताते हैं कि जब मनुष्य बोलता नहीं तब तक उसका गुण दोष प्रकट होता है। महान विद्वान वेन जॉनसन का कहना है कि बोलने से ही मनुष्य के रूप का सही साक्षात्कार हो पाता है। तो अब लेखक हमें बताते हैं कि हमारे दिल दिमाग से जब सारी बातें निकल जाती हैं, हम किसी से बोलकर वो बातें सारी सामने रख देते हैं, तो किस तरीके से हमें ऐसा महसूस होता है कि हम कितना हल्का महसूस कर रहे हैं। इससे हमारा क्या होता है, चित्त चित्त मन मस्तिष्क जो है वो बहुत ही हल्का और स्वच्छ हो जाता है। आप महसूस तो ऐसा ही करते हैं, अब उस बात का आगे असर भी चल रहा हो, चाहे सही चाहे गलत, लेकिन किसी से अगर आप अपने मन की बात कर लेते हैं तो उससे आपका चित्त जो है यानी मन मस्तिष्क जो है वो बहुत ही हल्का और साफ सुथरा स्वच्छ सा महसूस करता है, जैसे कि आप एक सेफ जोन में हैं। हमारे जीवन में बातचीत की एक खास इम्पोर्टेंस है, उसका एक अलग मज़ा है। भट्ट जी बताते हैं कि जब मनुष्य बोलता है तो उसके सारे गुण दोष जो है वो प्रकट हो जाते हैं। ऑब्वियस सी बात है, आप जब किसी, आप जब बोलते हैं, लोगों से बातें करते हैं, तो सामने वाला व्यक्ति जो है आपके विचारों से, आपके बोलने के तरीकों से जान जाता है कि आप किस तरीके के व्यक्ति हैं। तो इससे आपके गुण और दोष दोनों ही प्रकट हो जाते हैं। महान विद्वान है वेन जॉनसन, उनका कहना है कि बोलता है जब व्यक्ति, मनुष्य जब बोलता है तो उसका सही साक्षात्कार हो पाता है। आपने इंटरव्यू सुने, इंटरव्यूज़ का मेन मोटिव क्या होता है? हम अपने पसंदीदा व्यक्तित्व के, के मन की बातें जानना चाहते हैं, उसके जीवन को जानना चाहते हैं। वो हमें इंटरव्यूज़ के माध्यम से, तरह तरह के क्वेश्चंस के माध्यम से अपने अपना साक्षात्कार देता है और लोग उन्हें जानते हैं और बहुत खुश होते हैं और उन्हें अपना आइडल मानते हैं। फिर वे कहते हैं कि चार से अधिक की बातचीत तो केवल राम रमावल कहलाएगी।
यूरोप के लोग को बातचीत का हुनर है, जिसे आर्ट ऑफ कॉन्वर्सेशन कहते हैं। बालकृष्ण भट्ट उत्तम तरीका ये मानते हैं कि हम वह शक्ति पैदा करें कि अपने आप बात कर लिया करो। अब लेखक ये तो बताते हैं कि थोड़ी मोड़ी बात या बहुत ज़्यादा करने वाली बात जो है केवल राम रमावल कहलाएगी, लेकिन जो यूरोप के लोग हैं उन्हें बातचीत करने का बहुत बेहतरीन जो है स्किल है उनके पास, जिसे आर्ट ऑफ कॉन्वर्सेशन कहते हैं। तो आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि आर्ट ऑफ कॉन्वर्सेशन क्या है, तो वो बातचीत का हुनर है जो कि यूरोपियन के, यूरोपियंस के पास है। बालकृष्ण भट्ट उत्तम तरीका क्या मानते हैं, वो मानते हैं कि इस शक्ति को हम इतना ज़्यादा बढ़ा लें कि हम अपने आप से बात कर सकें और उसके बहुत सारे फायदे भी जो हैं वो पा सकें। तो इस तरीके से ये जो पाठ है बातचीत पाठ, जिसके माध्यम से पहले तो लेखक ने हमें ये बताया कि वाक शक्ति जो है ईश्वर द्वारा दी गई बहुत ही महत्वपूर्ण अनमोल वस्तु है हमारे जीवन में, हमें जिसका सही इस्तेमाल करना चाहिए। और दूसरी बात यह कि जितना ही व्यक्ति के जीवन को चलाने के लिए खाना पीना ज़रूरी है, वैसे ही वाक शक्ति का होना बहुत ज़रूरी है, वरना संसार जो है वो पूरी तरीके से गूंगी सृष्टि हो जाएगी। तो इस तरीके से बातचीत के विषय में एक विषय लेकर जो है लेखक ने अपने मन के विचारों को यहाँ पर सामने रखा हमारे समक्ष, जिससे हमें बातचीत, वाक शक्ति और ईश्वर दी गई, ईश्वर द्वारा दी गई इस अनमोल वस्तु का भी जो है एक इम्पोर्टेंस फील कराने की उन्होंने कोशिश की है। I hope कि आपको ये समरी जो है बहुत बेहतरीन तरीके से समझ में आई होगी, जिससे कि आप यहाँ पर चैप्टर को बहुत ही कम समय में उसका एक ओवरऑल आइडिया ले सके कि लेखक ने इसमें पाठ में कौन से विषय की चर्चा की है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो ज़रूर इसे लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों से साझा करते रहें, जिससे कि वो भी इस यूज़फुल कंटेंट का फ़ायदा ले सकें। धन्यवाद।